Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको Kindergarten मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है स्टूडेंट्स। और हाँ, यहाँ पे टीचर्स आपको एक दो चैप्टर्स या एक दो टॉपिक पढ़ा के आपसे किसी भी पेमेंट की डिमांड बिल्कुल नहीं करते। क्यों नहीं करते? Because Magnet Brain is totally a free of cost channel. Means यहां से पढ़ाई करने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं देना पड़ता। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए हम अपनी आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, हम हिंदी में पढ़ रहे हैं मात्राएं, है ना? और मात्राएं किसकी होती हैं? स्वर की होती हैं। स्वर क्या होते हैं? आ से आहा तक। और ये मात्राएं व्यंजन में लगती हैं, व्यंजन मिलके शब्द बनाते हैं, शब्द मिलके वाक्य बनाते हैं। ओके स्टूडेंट, तो हमने कहां तक मात्राएं पढ़ ली हैं? हमने आ की मात्रा, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री ऋषि, ए की मात्रा, ए की मात्रा। ओके, तो उसके बाद क्या आता है? ओ से ओखली। यस स्टूडेंट, तो हमारा आज का टॉपिक है ओ की मात्रा। हम आज पढ़ेंगे ओ की मात्रा। ओ से क्या होता है? ओखली। ओखली क्या होती है? जिसको हम कूटते हैं, है ना? हमारी दादियां और हमारी नानी जी ये सब क्या करती थी पहले? आ, मिक्सर तो किसी के घर में नहीं होता था, तो मसाले या कोई भी चीज ओखली में को कूटते थे, है ना? सो स्टूडेंट्स, ओ से ओखली। और आज हम पढ़ेंगे ओ की मात्रा। ओ, बोलो मैम के साथ, ओ। ठीक है, तो ये कैसी होती है, कहां लगती है, सबसे पहले हम ये देखते हैं। सो स्टूडेंट, ये होता है हमारा ओ, है ना? ओ से ओखली। और इसकी मात्रा क्या होती है स्टूडेंट? इसकी मात्रा होती है ये स्ट्रेट लाइन और ऊपर ए वाली मात्रा। तो ये है हमारी ओ की मात्रा। ठीक है, ये अक्षर के बाद में लगती है, राइट? कोई भी अक्षर हुआ उसके बाद ये मात्रा लगती है। कैसे लगती है, चलिए अपन देखते हैं लिख के। मान लीजिए हम लिखते हैं क से कबूतर, तो ये मैम ने लिखा क से कबूतर, इसमें मात्रा लगेगी ओ की ऐसे, ये तो ये क्या हो गया? को, क ओ, को। समझ गए? क, क में ओ की मात्रा, तो मिलके क्या हो गया? को, क ओ को। अंडरस्टूड? तो ये है हमारा व्यंजन और ये है हमारी ओ की मात्रा। समझ गए आप? ये है हमारी ओ की मात्रा और ये हमेशा अक्षर के बाद में लगती है। और इसका उच्चारण कैसा आता है? ओ, ओ। ठीक है स्टूडेंट, ओ, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यस, सो स्टूडेंट्स, ये जोड़ो हम देखते हैं अक्षरों का, ठीक है। क्या है इसमें? क, क में ओ की मात्रा क्या हो गया? को, क ओ को, ठीक है। ख ओ खो, ग ओ गो, घ ओ घो। हमने सारे व्यंजन में ओ की मात्रा लगा दी है, कुछ भी हो सकता है। आप मान लीजिए प ले लीजिए, प प्लस ओ की मात्रा तो क्या हो जाएगा? पो। च, च प्लस ओ की मात्रा चो, न प्लस ओ की मात्रा नो। ओके स्टूडेंट, तो ये हो गया हमारा अक्षर का जोड़ो। हमने अक्षर में मात्रा लगा के देखा और उसका साउंड कैसा आया हमने ये भी देखा, ठीक है। क्या साउंड आता है ओ की मात्रा का? ओ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब स्टूडेंट हम कुछ शब्द देखेंगे ओ की मात्रा वाले। चलिए, तो ये देखिए ये क्या है? ढ। पहले हम रीड करेंगे। ढ, ढोलक वाला ढ, ढ में ओ की मात्रा ढो, ल क, क्या हो गया? ढोलक। किसमें मात्रा लगी है? ढ में लगी है, तो ये है हमारी ढोलक। ओके स्टूडेंट, चलो आगे देखते हैं। Yes, now this is what त, त तरबूज वाला त, त में ओ की मात्रा तो, त में ओ की मात्रा लग गई तो क्या हो गया? तो। त में आ की मात्रा ता, तोता। क्या हो गया? ये है हमारा प्यारा प्यारा तोता। ओके स्टूडेंट, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, now ये क्या है? अब देखिए ग, ग गाय वाला ग, ग में ओ की मात्रा तो क्या हो गया? गो। ग, ग में ओ की मात्रा गो, भ भालू वाला भ और भ में बड़ी की मात्रा भी, तो क्या हो गया? गोभी। स्टूडेंट आपको कैसे पता चला ये बड़ी की मात्रा है? क्योंकि ये अक्षर के पीछे लगी है। अगर ये अक्षर के पहले लगती तो क्या होती? छोटी की मात्रा। अंडरस्टूड स्टूडेंट? तो ये हो गया गोभी, राइट? गोभी का फूल, ये हमारी एक सब्जी है। ओके स्टूडेंट, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, सो स्टूडेंट अभी हमने जोड़ो किसका किया था? हमने अक्षरों का जोड़ो किया था। अब ये जोड़ो किसका है? ये शब्दों का जोड़ो है, ठीक है। तो चलिए हम ओ की मात्रा का जोड़ो करके देखते हैं। तो मैडम के साथ रीड करेंगे, राइट? श, श में ओ की मात्रा शो, र शोर, ठीक है। श में ओ की मात्रा लगी तो शो हो गया और र शोर। आगे देखिए ह।
ह में ओ की मात्रा हो, ला ला में बड़ी की मात्रा ली, होली, है ना। हमने कैसे ई की मात्रा को खींच के बोला, क्योंकि ये बड़ी ई की मात्रा है। ओके, होली, ओ की मात्रा भी लगी है और बड़ी ई की मात्रा भी लगी है। अंडरस्टूड? चलिए आगे बढ़ते हैं। म, म में ओ की मात्रा मो, ट, र, मोटर, मोटर, है ना। मोटर क्या होती है? किसी भी चीज को शुरू करने के लिए मोटर की जरूरत होती है, है ना, पानी की मोटर, राइट। तो ये हो गई मोटर। आ, आगे बढ़े। छ, छ में ओ की मात्रा छो, ट, ट में बड़े ओ की मात्रा टू, छोटू, है ना। ये बड़े ओ की मात्रा है स्टूडेंट, राइट। ये छोटे ओ की मात्रा होती है और ये बड़े ओ की मात्रा होती है। अंडरस्टूड? चलो अब आगे बढ़ते हैं। यस, अब ये कुछ शब्द हैं ओ की मात्रा के। तो पहली पिक्चर आपको किसकी दिख रही है? रोटी की पिक्चर दिख रही है, जो हम रोज खाते हैं, है ना। तो र, र में ओ की मात्रा रो, ट, ट में बड़ी की मात्रा टी, रोटी, ठीक है। चलिए आगे, म, म में ओ की मात्रा मो, ट, र, मोटर। ये मोटर होती है, पानी की मोटर, गाड़ी की मोटर, है ना। चलो आगे बढ़े। ल, ल में ओ की मात्रा लो, म, ड़, ड़ में बड़ी की मात्रा ड़ी, लोमड़ी। तो कहाँ है हमारी लोमड़ी? ये है हमारी लोमड़ी। ओके स्टूडेंट, ये हो गई हमारी लोमड़ी। आगे बढ़ते हैं हम। ब, ब में ओ की मात्रा बो, त, ल, बोतल। तो ये हो गई बोतल, है ना स्टूडेंट। तो ये थे हमारे कुछ शब्द ओ की मात्रा वाले। और जैसा कि आप जानते हैं, अक्षर मिलके शब्द बनाते हैं और शब्द मिलके वाक्य बनाते हैं, मींस सेंटेंसेस बनाते हैं। तो चलो अब हम कुछ सेंटेंसेस पढ़ते हैं ओ की मात्रा के। चलिए मैम के साथ साथ रीड करिए। छ, छ में ओ की मात्रा छो, ट, ट में बड़े ओ की मात्रा टू, छोटू, मोटू, छोटू मोटू, शहर शहर, ग ए गए, छोटू मोटू शहर गए, ठीक है। ल ल में ए की मात्रा हमने पढ़ी है ना, ए की मात्रा, लेकर, अ अ में आ की मात्रा आए, लेकर आए, घ घ में ओ की मात्रा घो, ड़ ड़ में आ की मात्रा ड़ा, घोड़ा। छोटू मोटू शहर गए, लेकर आए घोड़ा। स स में ओ की मात्रा सो, च च में ओ की मात्रा चो, सोचो सोचो।
है ना स्टूडेंट? तो ये कुछ वाक्य थे ओ की मात्रा वाले, राइट स्टूडेंट? तो देखा आपने कितनी सरल है ओ की मात्रा। आपने देखा ओ की मात्रा कैसी होती है, कहाँ लगती है, इसका उच्चारण कैसे होता है, और हमने अक्षरों का जोड़ो भी देखा, हमने शब्दों का जोड़ो भी देखा, और हमने बहुत सारे शब्द देखे ओ की मात्रा के। ओके स्टूडेंट, तो अब आप वीडियो को अच्छे से देखिए और ओ की मात्रा अच्छे से समझ जाइए, राइट स्टूडेंट? तो इस वीडियो का पूरा एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगा magnet brains की वेबसाइट पर। जैसे ही आप क्लास senior kindergarten चूज करेंगे स्टूडेंट्स, आपको ये मात्रा भी मिल जाएगी और दूसरी मात्रा भी मिल जाएंगी, राइट स्टूडेंट? तो है बहुत इजी, आप सारी मात्रा पढ़ सकते हैं, बार बार देख सकते हैं, जब तक क्लियर नहीं होता तब तक देखिए, लेकिन मात्राएं बिल्कुल क्लियर करिए, राइट? और स्टूडेंट्स एक और गुड न्यूज है, magnet brains का अपना हिंदी मीडियम का चैनल भी स्टार्ट हो गया है, तो लैंग्वेज की भी प्रॉब्लम नहीं है, तो अपने बड़े भैया दीदी या किसी को भी ये इंफॉर्मेशन जरूर शेयर करिए। तो ये सारी इंफॉर्मेशन और ये सारी फैसिलिटी आपको देता है magnet brains. यहाँ पे आपको Kindergarten से क्लास ट्वेल्थ तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है स्टूडेंट्स, राइट? तो वीडियो देखते रहिए, अपनी मात्राओं का ज्ञान बढ़ाते रहिए। ओके स्टूडेंट, देखिए मात्राएं बहुत जरूरी होती हैं। अगर आप एक बार मात्राएं अच्छे से सीख गए ना, तो आप हिंदी लिखना और पढ़ना दोनों बहुत अच्छे से सीख जाएंगे। ओके स्टूडेंट, तो चलिए नेक्स्ट मात्रा के साथ हम Next video में मिलते हैं। Till then bye bye, take care.